खनौरी बॉर्डर पे पिछले दिनों हरियाणा पुलिस और किसानों के बीच हुई झड़प में किसान Pritpal Singh को जख्मी हालत में पीजीआई चंडीगढ़ में एडमिट किया गया, लेकिन उससे पहले Pritpal Singh के परिवार की तरफ से एक हेबियस कॉर्पस दाखिल की गई, जिसमें हरियाणा पुलिस पर आरोप लगाए गए थे कि Pritpal Singh को मारा पीटा गया है और उसकी हालत खराब है। लेकिन इसी मामले में अब हरियाणा पुलिस ने punjab haryanahighcourt में अपना जवाब दाखिल किया है। जवाब में काफी चौंकाने वाली बातें जो सामने आई हैं। हमारे साथ हरियाणा के एडिशनल एडवोकेट जनरल दीपक सब्बरवाल मौजूद हैं और ये जो आप रिपोर्ट देख रहे हैं, ये जवाब देख रहे हैं, ये है वो जवाब जो हरियाणा पुलिस ने हाईकोर्ट में दिया है। दीपक जी, साफ एलिगेशन हरियाणा पुलिस पर थे कि प्रीतपाल को जख्मी किया गया, मारा पीटा गया, अस्पताल में दाखिल किया गया, हेबियस कॉर्पस यानी कि बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दाखिल की गई थी
ऐसा है जी, ये जो पिटीशन है टोटली फॉल्स एलिगेशन के बेस्ड पे फाइल की गई है। जो Pritpal Singh था, साढ़े बारह बजे within the jurisdiction of police station Garhi Jind fields में इंजर्ड हुआ था
हरियाणा पुलिस को,
हरियाणा पुलिस को, क्योंकि वहां पे कुछ प्रोटेस्टर्स ने बैरिकेडिंग जहां लगी हुई थी, they were trying to cross the barricading, तो उसमें पुलिस वालों में और प्रोटेस्टर्स में थोड़ी भिड़ंत हुई, जिसमें पंद्रह पुलिस वाले इंजर्ड हुए और प्रितपाल भी इंजर्ड हुआ। और प्रितपाल इंजर्ड हालत में वहां पे एग्रीकल्चरल फील्ड्स में था।
वो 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 फील्ड पंजाब में थी, हरियाणा के हिस्से
साढ़े बारह बजे का इंसिडेंट है, वो हरियाणा में थी, within the territorial jurisdiction of Haryana and police station Garhi. मौके पे नक्शा भी बनाया है पुलिस ने, और उसको तुरंत एक सौ आठ एम्बुलेंस बुला के उसी वक्त सिविल हॉस्पिटल ले जाया गया निर्वाणा में।
नरवाना में।
सिविल हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट हुआ। जो पिटीशन में एलिगेशंस लगाए हैं कि दो बजे हरियाणा पुलिस द्वारा मारपीट की गई, जबकि जो एमएलआर है वो एक सौ तीस पे हुई है, तो इससे ही सारे उनके दोष जो है वो साबित नहीं होते, because half knowledge is very dangerous. Because क्योंकि प्रितपाल इंजर्ड था, तो हमारी पहली प्राथमिकता थी कि जो इंजर्ड है उसको पहले मेडिकली फिट करना, उसको इमीडिएट मेडिकल सहायता देना। तो उसी वक्त उनको सिविल हॉस्पिटल ले जाया गया, वहां पे फर्स्ट एड दी गई, वहां से सिविल हॉस्पिटल से उनको पीजीआईएमएस रोहतक रेफर करा गया क्योंकि इंजरी थी उनके। पीजीआईएमएस रोहतक में जो उनकी सिस्टर है और मदर है वो मौजूद थे। जो आईसीयू में जब आईसीयू में ऑपरेशन होना था तो एक कंसेंट फॉर्म भरना पड़ता है, जो कि उनकी मदर और सिस्टर दोनों द्वारा साइन किया गया।
यानी कि आप कह रहे हैं कि परिवार को पता था?
परिवार को पता था जी, जब उसको सिविल हॉस्पिटल निर्वाणा लेके गए तब भी जो उसके वहां गांव के ताऊ जी थे वो साथ गए एम्बुलेंस में बैठ के। उसके बाद जो जब उनको रोहतक ले जाया गया वहां पे उनकी सिस्टर ने कंसेंट फॉर्म पे साइन करे हैं, क्योंकि वहां पे डॉक्टर्स द्वारा बताया गया कि जब ऑपरेशन करते हैं there is a certain risk factor. जो
नहीं, पर हरियाणा पुलिस पे एलिगेशन है कि उसको उठा के और पीटा गया।
ये यही तो मैंने आर वन हमने साथ में लगाया है कि अगर हरियाणा पुलिस ने उठाया हो तो कंसेंट फॉर्म उनकी सिस्टर क्यों साइन कर रही है। तो ये गॉड नोज क्यों उन्होंने ये पिटीशन उनके फादर द्वारा फाइल करी गई है, जबकि हरियाणा पुलिस की प्राथमिकता थी कि उनकी जो इंजरी हुई है और जो इंजर्ड है हमने उनका ट्रीटमेंट करवाया। He is an suspect in the FIR but it will come during the course of investigation. FIR भी रजिस्टर्ड करी गई है under 307 and under the arms act. 15 police वाले इंजर्ड हुए हैं। 21 फरवरी को ही जो ये वाकया है जिसमें ये इंजर्ड हुआ है, उसी वाकया के बेस पे there is a FIR registered in police station Garhi. उस एफआईआर की इन्वेस्टिगेट इट इज एक बंदे को नामजद किया गया, बाकी अनआइडेंटिफाइड है। Pritpal is not an accused as on today, he has not been nominated as an accused. Investigation चल रही है, तथ्यों को देखते हुए अगर इन्वेस्टिगेशन में कल को नाम आएगा तो नॉमिनेट किया जाएगा। यह भी झूठ ही पिटीशन में लिख दिया गया कि पर्चा कर दिया गया, इसको एक पॉलिटिकल प्रोपोगंडा बना दिया गया। तो let us not play politics. पहली प्राथमिकता हरियाणा सरकार की थी कि अगर इंजर्ड हो गया, चाहे वो पुलिस वाला है चाहे कोई फार्मर है, तो पहले उसको मेडिकल सहायता दी जाए।
यानी कि आप कह रहे हैं कि आ, जब ये झड़प हुई तो प्रीतपाल समेत और जो किसान थे और प्रीतपाल जो मिला वो हरियाणा की टेरिटरी में मिला और उसको अस्पताल पहुंचाया गया, उसके बाद ये सारी कार्रवाई शुरू हुई।
बिल्कुल जी, प्रितपाल वहां पे जो नक्शा भी मौके का बनाया गया तो हरियाणा की टेरिटरी में बैरिकेड के साथ एडजॉइनिंग फील्ड में इंजर्ड पड़ा हुआ था। इमीडिएटली उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, मेडिकल ट्रीटमेंट दिया गया। उसके बाद PGI MS Rohtak, which is the best institute of Haryana, वहां पे ही वॉज अंडर ट्रीटमेंट। वहां पे जो कंसेंट फॉर्म भी मैं रिपीट कर रहा हूं, साइन किया उनकी सिस्टर द्वारा किया गया।
पीजीआई से फिर चंडीगढ़ पीजीआई के लिए
पीजीआई से चंडीगढ़ पीजीआई के लिए वो उनके घर वालों ने बोला कि हम इनका इलाज चंडीगढ़ पीजीआई से करवाना चाहते हैं। वहां पे भी ऑपरेशन की डेट तय थी, तो वो लामा बना है, उनके साइन हुए हैं उनके फादर के, दविंदर सिंह के, मदर के, उनके साइन हुए हैं कि हम अपने रिस्क पे इनको पीजीआई चंडीगढ़ लेके जा रहे हैं, जबकि ट्रीटमेंट में वहां पे भी कोई कमी नहीं है।
आपने जवाब में लगाया।
They are equally good for giving the treatment to the injured.
इस पर इस पर कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट में जब आपने ये जवाब दिया,
कोर्ट ने यह कहा है जी कि हमने PG medical superintendent PGI MS Rohtak को भी डायरेक्शन दी थी कि आप जो इनका मेडिकल रिकॉर्ड है वो कोर्ट में लगाएं, लेकिन फिर कोर्ट से हमने रिक्वेस्ट करी है कि वो ऑर्डर क्योंकि ऑनलाइन नेट पे नहीं आया था तो हम ध्यान में नहीं आया, तो हमें एक दिन का समय दिया जाए, हम जो मेडिकल रिपोर्ट है वो पीजीआई एमएस रोहतक के मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट द्वारा लगा दी जाएगी रिकॉर्ड पे।
प्रीतपाल को इंजरी, इंजरी
बट जो अभी डायरेक्टर पीजीआई एमएस रोहतक से मेरी बात हुई है, उन्होंने बोला है कि जो मेडिकल रिपोर्ट है वो वारंट ऑफिसर को भी दे दी गई थी।
क्योंकि वारंट ऑफिसर जब गए, क्योंकि कोर्ट में जब आई हैबियस हुई तो वारंट ऑफिसर नियुक्त किया गया, वारंट ऑफिसर की रिपोर्ट को लेकर क्या है?
हाँ जी, ऐसा है जी, वो कोर्ट, वो रिपोर्ट हमारे पास नहीं है, वो कोर्ट के पास है। ऑनरेबल कोर्ट ने कहा है कि पहले मेडिकल रिपोर्ट आप फर्निश कर दीजिए, फिर कोर्ट जो है वारंट ऑफिसर की रिपोर्ट को देखेगी। उस, उस वारंट ऑफिसर की रिपो-, रिकॉ-, रिपोर्ट जो है उस, वो हमारे पास नहीं है, हम, वो ऑनरेबल कोर्ट की फाइल पे है।
प्रीतपाल की इंजरीज कहाँ पे है बेसिकली और कितनी गहरे इंजरीज हैं, क्या स्टेटस है इंजरी का?
एक तो जॉ, जॉ ब्रेक है जी उसका, दूसरी उसकी लेग्स पे इंजरी है, तो इसीलिए जो इंजरीज हुई हैं, बट ही उसका ट्रीटमेंट अब उनका चल रहा है।
तो जब हुआ कि इंजरीज किस वजह से आई, झड़प में आई या कुछ पुलिस की?
देखिए, ऐसा होता है जब मॉब होता है तो मॉब में इंजरीज कैसे आई कई बार कहना मुश्किल हो जाता है। It is a matter of investigation. जब इन्वेस्टिगेशन होगी हर चीज सामने आ जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
इसीलिए हरियाणा पुलिस ने एफआईआर करी हुई है, तो इन्वेस्टिगेशन के बेस पे अक्यूज को नॉमिनेट किया जाएगा आफ्टर वेरीफाइंग द फैक्ट्स।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you जी।
तो ये थे दीपक सब्रवाल और जो ये, अ, जो जवाब दाखिल किया, मैं इसलिए बार बार दिखा रहा हूं कि इस जवाब में जो तमाम ये कहा कि हरियाणा पुलिस ने जो कहा है कि उन पर जो एलिगेशन है वो गलत हैं, और इस जवाब में तफसील से बताया गया है कि प्रीतपाल को उनके परिवार की साथ साथ रहा जब वहां जहां ट्रीटमेंट हुआ, चाहे वो चंडीगढ़ पीजीआई की बात हो या तमाम जो दूसरे एलिगेशन हैं, अ, जिस तरह से बता रहे थे। अब सवाल यह है कि जब ये जांच होगी, क्योंकि देखिए मामला दर्ज है लेकिन अभी प्रीतपाल को एक्यूज नहीं बनाया गया, इंजरीज हैं, जबड़े पे चोट है, टांगों में चोट है, लेकिन उसके बाद जब जांच होगी, क्योंकि कोर्ट ने भी वारंट ऑफिसर नियुक्त किया था, मेडिकल जो रिपोर्ट है वो कोर्ट में आएगा। अब आगे देखना होगा कि इस मामले में कोर्ट का रुख क्या रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट सनी सिद्धू के साथ उमेश शर्मा, News18 चंडीगढ़।